स्वागत है आपका softworld india के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि SwilERP में Transaction Series कैसे क्रिएट किया जाता है। अगर आप बिजनेस ट्रांजैक्शन और ब्रांचेस के अकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर में सीरीज क्रिएट करना चाहते हैं ताकि अकाउंटिंग मेंटेन करने में हेल्प मिले, तो SwilERP में मास्टर डेटा सेक्शन से क्रिएट किया जा सकता है। SwilERP में सभी ट्रांजैक्शन की सीरीज क्रिएट करने के लिए यूजफुल ऑप्शन अवेलेबल है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले SwilERP के डैशबोर्ड पर जाकर सिस्टम मेन्यू से मास्टर डेटा ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ सीरीज ऑप्शन को चूज करेंगे और सीरीज विंडो ओपन होने पर आप सभी ट्रांजैक्शन की सीरीज व्यू कर सकते हैं। यहाँ न्यू सीरीज क्रिएट करने के लिए न्यू ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके साथ ही क्रिएटेड सीरीज को एडिट करने के लिए एडिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके साथ इसमें सीरीज को प्रिंट, डिलीट और रिफ्रेश करने के लिए भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप जानते हैं कि यहाँ Transaction Series कैसे क्रिएट करेंगे। सबसे पहले न्यू ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ ट्रांजैक्शन सिलेक्ट करेंगे जिसके लिए आप सीरीज क्रिएट करना चाहते हैं, जैसे कि sales invoice, purchase invoice, payment entry आदि। आप सीरीज का नेम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ स्टार्टिंग नंबर एंटर करेंगे जहाँ से आप सीरीज स्टार्ट करना चाहते हैं, जैसे कि एक, दो, तीन आदि। आप ट्रांजैक्शन का लोकेशन सेलेक्ट करेंगे। इसके साथ ही बिलिंग रेट भी सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि MRP, sales rate, purchase rate या कॉस्ट रेट। इसके अलावा रिक्वायरमेंट होने पर फॉर्मल नेम और डिस्क्रिप्शन एंटर कर सकते हैं। इसके साथ ही पोस्टिंग इन अकाउंट ऑप्शन पर टिक मार्क करेंगे। आपको बता दें कि यह ऑप्शन अकाउंटिंग पर्पस के लिए यूज किया जाता है। अगर आप किसी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के लिए अकाउंटिंग करना चाहते हैं तो इस पर टिक मार्क कर सकते हैं। इसके बाद जिसका सीरीज अप्लाई होगा उस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ यदि आप ऑल ऑप्शंस को सिलेक्ट करते हैं तो ट्रांजैक्शन में सभी प्रोडक्ट शो होंगे। यदि आप टैक्सेबल ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो ट्रांजैक्शन में सिर्फ टैक्सेबल प्रोडक्ट ही शो होंगे जिसका टैक्स रेट मोर देन ज़ीरो होगा। और यदि आप एग्जेम्प्टेड ऑप्शन को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो ट्रांजैक्शन में वही टैक्सेबल प्रोडक्ट्स शो होंगे जिसका टैक्स रेट ज़ीरो होगा। बता दें कि यहाँ अलाउ का ऑप्शन भी अवेलेबल है। आप ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं जिस पर सीरीज अप्लाई होगी। अब पेज को सेव करने के लिए सेव बटन पर क्लिक कर सकते हैं। साथ ही रेड स्टार मार्क फील्ड को फिल करना मैंडेटरी है। तो ये था SwilERP में Transaction Series से जुड़ा वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.